नमस्कार साथियों, मैं हूं अजय सीओ फाउंडर Technical Naukri Wallah। दोस्तों, आप सभी के सामने फिर से उपस्थित हूं BTSC IT instructor भर्ती का अपडेट लेकर के। साथियों, कल के डेट में आपने देखा कि BTSC की ओर से डिग्री डिप्लोमा वाले को लेकर के जिस तरह से अठारह से अट्ठाईस तक डीवी तो ऑलरेडी हो चुका था, जो गलती BTSC ITI के केस में की थी और पुनः उसे, उसे उन्हें जो बच्चे छूट गए थे उन पर विचार करते हुए दोबारा डीवी के लिए बुलाया, बुलाना पड़ा था। सेम वही गलती वही कारण BTSC डिग्री डिप्लोमा के केस में भी कर चुकी है और ये कल के डेट में एक नया नोटिस देते हैं और पुनः टोटल चौदह साथियों के साथ जो बाय मिस्टेक, ठीक है, वो चूंकि कटऑफ में आ रहे थे, किसी कारणवश उनका डीवी में नाम नहीं आया था, तो उन साथियों के द्वारा मेल किया गया और BTSC उसको संज्ञान में लेते हुए दोबारा उन्हें डीवी करने का एक मौका प्रदान किया, जो कि आपका नौ अक्टूबर को देती है। साथियों, क्या यह उचित है? जिस तरह से उचित कहने का मतलब इस सेंस में, जिस तरह से BTSC ITI के केस में गलती कर चुकी थी, उन्हें दोबारा अलग से डेट निकाल करके डीवी कराना पड़ा था, उसी तरह डिग्री डिप्लोमा के केस में क्या वह गलती दोबारा दोहरानी जानी चाहिए थी? ऐसा बिल्कुल नहीं होना था। चूंकि गलती हम बार बार कर सकते हैं, परंतु एक तरह की गलती अगर कर रहे हैं इसका मतलब हम जानबूझ के कर रहे हैं। दूसरी बात साथियों, <clears throat> आप पहले थोड़ा सा इस नोटिफिकेशन को देख लेंगे, आप सभी को पता ही होगा, ठीक है, कि जो चौदह साथी छूट गए हैं उनको जो मौका दिया गया है नौ अक्टूबर 2024 को दोबारा डीवी में आने के लिए एक डेट आमंत्रित किया गया है। नौ अक्टूबर को इन चौदह साथियों को डीवी करवाना है। आज के वीडियो में आपको बताने वाले हैं वो चार कारण जिससे बिल्कुल स्पष्ट हो जाएगा कि BTSC इस भर्ती में जानबूझकर लेट लतीफी करना चाहती है, ठीक है। तो वो कारण क्या है, ठीक है, वीडियो के अंत तक बने रहें साथियों, मैं आपको वो चार कारण बताने वाला हूं जिससे आपको बिल्कुल स्पष्ट हो जाएगा कि BTSC बिल्कुल यहाँ पे जानबूझकर इस भर्ती को डिरेल करने पे लगी हुई है और वो जानबूझ के ऐसा कर रही है, ठीक है साथियों। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, अगर यहाँ पर सोचने वाली बातें हैं, आप इन चौदह साथी को अगर नौ अक्टूबर 2024 को डीवी कराने के लिए बुला रहे हैं तो क्या सात अक्टूबर को आप नहीं करा सकते थे? सात अक्टूबर भी तो वर्किंग डे है। अगर आप जल्द से जल्द इस भर्ती प्रक्रिया को पूर्ण कराना चाहते थे तो आप सात अक्टूबर को ही डीवी ले लेते, ना कि यहाँ पे फिर दो तीन दिन का गैप करके नौ अक्टूबर को लिए, ठीक है। आपका डीवी अट्ठाईस अक्टूबर को खत्म हो चुका था, सॉरी अट्ठाईस सितंबर को खत्म हो चुका था, तो क्या अभी तक आगे का जो प्रक्रिया है ऑब्जेक्शन टू का, उसका लिंक नहीं आना चाहिए? ये उन चौदह साथियों का लिस्ट है, ठीक है, जिनका नाम दोबारा आया है और इन्हें डीवी कराने के लिए आमंत्रित किया गया था। इन साथियों के लिए खैर न्याय किया, न्याय किया है BTSC ने, कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन यहाँ पे उनको सात तारीख को डीवी कराने की आवश्यकताएं थी, तभी यह भर्ती जल्द से जल्द पूर्ण होती, ठीक है।
अगर वही दूसरे आयोग की बातें करें, ठीक है, बीटीएससी का कंपेयर थोड़ा सा दूसरे आयोग से करेंगे तो चूंकि साथियों BTSC ऑलरेडी आईटीआई केस की अगर बातें करें तो आप सभी को पता है आईटीआई का ऑलरेडी अनुशंसा संशोधन के लिए जब आया हुआ था तो आईटीआई का अभी तक पोर्टल पे क्यों नहीं दिया। जिस तरह से डिग्री डिप्लोमा के केस में पोर्टल पे दे दिया कि भैया इतना तारीख से इतना तारीख तक आप संबंधित डॉक्यूमेंट को बना के अपलोड कीजिए, तो आईटीआई का अभी तक क्यों नहीं आ, पोर्टल पर किसी प्रकार का लिंक देखने को मिला। दूसरी बात कि जब यहाँ पे आ, जो भी ताती तत्वा से रिलेटेड कैंडिडेट थे उन तमाम कैंडिडेट को मेल करके और डीएम के माध्यम से आ, उनके जाति प्रमाण पत्र को वेरिफिकेशन कराने का निर्णय लिया गया। यह बिल्कुल ही लेंथी प्रोसेस है और बीटीएससी के तरफ से जानबूझकर इस भर्ती को लेट करवाने वाली प्रोसेस है और जानबूझ के इस तरह के नियम का पालन किया गया। चूंकि वहीं अगर अपने राज्य के अन्य आयोग की बातें करें, जैसा कि आप देख पाएंगे बिहार सरकार का, ठीक है, गृह विभाग, केंद्रीय चयन परिषद, सिपाही भर्ती कार्यालय, बिहार पुलिस आयोग की अगर बातें करें साथियों तो आप देख सकते हैं तमाम जितने भी आयोग है सभी इस सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर को मान्य कर रहे हैं, मान रहे हैं, उनके गाइडलाइंस में आगे काम कर रहे हैं। साथियों आप देख सकते हैं कि बिहार चयन परिषद आयोग के द्वारा किस तरह से डायरेक्ट ये लोग क्या कर रहे हैं, डेट बता दे रहे हैं कि भैया सभी साथी दिनांक 2 सितंबर से 8 सितंबर तक अपनी आरक्षण कोटि ईबीसी में अवश्य सुधार कर लीजिए, साथ ही उक्त संबंध में घोषणा पत्र भी अपलोड कर दीजिए। घोषणा पत्र ऑलरेडी परिषद पर उपलब्ध है। साथियों आप देख सकते हैं कि किस तरह से मात्र एक सप्ताह के अंदर, ठीक है, बिहार पुलिस चयन परिषद के द्वारा इस जो छोटा सा प्रॉब्लम है इसको तुरंत दूर कर लिया गया। ठीक है, 2 से 8 तक कैंडिडेट को लॉगिन करने का ऑप्शन दे दिया और साथ में एक घोषणा पत्र दे दिए। इस घोषणा पत्र को साथियों भर करके उन्हें अपलोड कर देना था, किसी तरह की बनवाने की जरूरत नहीं है। ठीक है, बाकी जो प्रक्रिया है ये बिहार पुलिस के केंद्रीय चयन परिषद जो है आयोग वो खुद कर लेती। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं साथियों किस तरह से अलग अलग आयोग कितना मतलब कम समय में, ठीक है, ये चूंकि बहुत ही छोटा सा इशू है और इसको बीटीएससी के द्वारा बहुत ही बड़ा इशू बना दिया गया आईटीआई के केस में। वहीं अगर बातें करें साथियों बीपीएससी को आप देख लीजिए, बिहार लोक सेवा आयोग को देख लीजिए जो कि अपने स्टेट की सबसे बड़ी सेवा आयोग है, इनका तरीका देख लीजिए कितना अच्छा तरीका है, ठीक है। और ये एक नहीं बल्कि पांच पांच भर्तियां को एक साथ आप देख सकते हैं, ठीक है, विज्ञापन संख्या पांच पांच भर्तियां को एक साथ इन्होंने किस तरह से तुरंत शॉर्टेज कर लिया है। इन्होंने भी वही प्रक्रिया अपनाए हैं, आप देख सकते हैं, बता रहे हैं कि जो भी साथी दावा कर रहे हैं, ठीक है, निर्देश दिया जाता है कि वे अपने यूजर नेम पासवर्ड से लॉगिन करते हुए दिनांक नौ नौ से तीस नौ तक, ठीक है, बीस दिन के अंदर अपनी कोटि अत्यंत पिछड़ा वर्ग के तहत तांती के रूप में सुधार करना तथा क्रीमी लेयर प्रमाण पत्र अपलोड करना सुनिश्चित करें। साथियों, आप देख सकते हैं पांच पांच विज्ञापन पे एक छोटा सा नोटिफिकेशन दे करके 20 दिन का टाइमिंग दे करके किस तरह से इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर लिया जाता है अपना इतना बड़ा आयोग के द्वारा, ठीक है। और लास्ट में इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं कि जो भी साथी तीस नौ तक नहीं अपलोड करेंगे, ठीक है, तो उन्हें वैसे उम्मीदवार के साथ अभ्यर्थिता पर आयोग निर्णय हेतु स्वतंत्र रहेगा। तो साथियों, मेरा कहना बस यही है, इसी तरह से आप दूसरे आयोग की भी बातें कर लेते हैं थोड़ा सा, ठीक है। दूसरे आयोग बिहार कर्मचारी चयन बिहार एसएससी की अगर बातें करें साथियों, देख लीजिए बिहार एसएससी के तरफ से भी कितना कम समय में और कितना आसान प्रक्रिया के तहत आप देख सकते हैं कि बिहार एसएससी जिस तरह से BTSC को आईटीआई कैटेगरी वाला भर्ती का अनुशंसा वापस मिला था, उसी तरह से बिहार एसएससी को भी इस भर्ती का अनुशंसा वापस 4 सितंबर को मिला था। और ये दोबारा सारे कैंडिडेट को वेरिफिकेशन करके 14 सितंबर को, जो 4 सितंबर को ऑलरेडी इनका अनुशंसा वापस हो गई थी, 14 सितंबर को फिर से ये साथियों का 14 साथियों का लिस्ट बना करके तुरंत विभाग को सौंप दे रहे हैं, ठीक है, अपना फाइनल अनुशंसा। तो मात्र 10 दिन के अंदर अगर बिहार एसएससी ऐसे हमारे चयन आयोग जो है कंप्लीट कर सकती है ये छोटा मोटा इशू को, तो बिहार तकनीकी सेवा आयोग का क्या अलग नियम है, क्या इनका एक स्पेशल रूल होता है क्या वेरिफिकेशन करवाने का? ये डीएम के लेवल के थ्रू जो कराया जा रहा है, बिल्कुल यह लेंदी प्रोसेस है। और यहाँ पे उनकी बस एक ही मंशा है, किसी तरह से यहाँ पे लेट हो जाए, ठीक है, क्योंकि इतना लेंदी प्रोसेस अपनाने की कोई आवश्यकता ही नहीं रह जाती है, ठीक है साथियों। डायरेक्ट उनको ऑब्जेक्शन पोर्टल खोलना चाहिए, ठीक है, पोर्टल पे एक लिंक दे देते, वहां पे वो घोषणा पत्र को, घोषणा पत्र का फॉर्मेट देते, घोषणा पत्र को लोग भर करके अपलोड करते और फिर वो डायरेक्ट अनुशंसा कर सकते थे, ठीक है। कुछ लोगों के द्वारा यह अफवाह फैलाई जा रही है कि जो भर्ती का अनुशंसा हो चुकी है उसमें जो ये नियम लगाना है, ठीक है, आरक्षण रोस्टर वाला तांती ततमा के केस में SC से उठा के एबीसी में ले जाना है, तो उनका वेरिफिकेशन का प्रोसेस डीएम के लेवल से करवाना है। तो साथियों यह बिल्कुल ही भ्रांतियां है, ठीक है, और बेबुनियाद बातें हैं, इसमें कुछ ऐसा बात नहीं है। आप बिहार एसएससी के केस में देख सकते हैं, ये भर्ती का अनुशंसा ऑलरेडी सभी विभाग को, अलग अलग विभाग को, जबकि जो भी कैंडिडेट थे सभी कैंडिडेट का डिटेल्स अलग अलग विभागों को अध्याचना दे दी गई थी, अनुशंसा कर दी गई थी, ठीक है।
और मात्र 10 दिन के अंदर में बिहार एसएससी के तरफ से फिर से उन तमाम ताती तत्व साथियों का वेरिफिकेशन होती है, पोर्टल पर ऑब्जेक्शन लिंक दे करके उन्हें अपलोड करा लिया गया और फाइनल अनुशंसा मात्र 10 दिन के अंदर तमाम विभागों को भेज दिया गया। तो बीटीएससी आखिर ऐसा क्यों नहीं कर रहे हैं, मेरा सवाल यही है। इनके लिए स्पेशल नियम क्यों लागू हो जाता है? बीटीएससी यहाँ पे जानबूझ के इस भर्ती को डीरेल कराना चाहती है, चूंकि उन्हें पता है अच्छा से कि आपका छठ के बाद, ठीक है, दिवाली छठ के बाद जो भी केस है, बहुत सारे केस का लिस्टिंग होना है, उनकी सुनवाई सुनवाई होनी है, तो इन तमाम लोगों का बस यही साजिश है किसी तरह से इस भर्ती को और लेट खींचा जाए, ठीक है। तो बीटीएससी का यहाँ पे डिले करवाना के ये चार मुख्य रीजन हम आपको कह सकते हैं, बता सकते हैं, ठीक है। इनका सबसे पहला रीजन ऑलरेडी हम डिस्कस भी कर चुके हैं, ठीक है, जो कि वेरिफिकेशन अगर डीएम लेवल की बातें, डीएम लेवल तक के द्वारा जो वेरिफिकेशन होने की तरीका है जो इन्होंने अपनाया है, ये बिल्कुल जानबूझ के डिले करने का कोशिश है, ठीक है, और भर्ती को और थोड़ा लंबा खींचने का प्लानिंग है और ऐसा कुछ भी बात नहीं, ठीक है। और जब हमारे साथियों के द्वारा, आईटीआई कैटेगरी के साथियों के द्वारा ये भी बताया जाता है कि मेरा आपके यहाँ के स्तर से मेरे आ, आ, मतलब जाति प्रमाण पत्र को भेज दिया गया है, आपको मेल कर दिया गया है, कृपया इस पर कार्रवाई करिए, तो ऐसा सुनने में आ रहा है कि अधिकारियों का कहना है कि मेरा ईमेल का इनबॉक्स फुल हो गया है, ठीक है, मेल आएगा तो आपका हम देखेंगे, फिर इस पे कार्रवाई करेंगे। तो साथियों इसे क्या समझा जा सकता है, बिल्कुल जानबूझ के डीरेल कराने का कोशिश ही समझा जाएगा, ठीक है। दूसरी बात, ऑलरेडी जैसा कि हमने बताया कि जो रिजल्ट तैयार हो गया है उसमें डीएम की लेवल से जो वेरिफिकेशन कराने की अफवाह चल रही कि ऐसा रूल है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। ऑलरेडी आप सभी को दिखा दिए बिहार एसएससी के केस में, जो कि अलग अलग विभाग को अधियाचना दे दी गई थी, अनुशंसा कर दी गई थी, फिर भी डीएम के लेवल से वहां पे वेरिफिकेशन नहीं कराई गई है, ऐसा कुछ दिक्कत नहीं है। और पूरा राइट रिजर्व है चयन आयोग को, वो उस पर एक्शन ले सकती है, मात्र दस दिन के अंदर किस तरह से पूर्ण करवा दी, ठीक है साथियों। और दूसरा सबसे पहला जो रीजन था जो कि हमने ऑलरेडी बताया कि जिस तरह से चौदह साथी का बिहार टेक्निकल सर्विस कमीशन के आयोग के तरफ से 9 अक्टूबर को वेरिफिकेशन का डेट रखा गया है, भाई अब 7 अक्टूबर को क्यों नहीं रखे, ठीक है। 7 अक्टूबर भी तो वर्किंग डे है। जब आप 28 तारीख जिसका डीवी खत्म हो गया, इस पे आपको यही चीज देखना था, मेल ही देखना था, तो पांच दिन काफी, आपको दो से तीन तारीख के आसपास नोटिफिकेशन निकाल देना चाहिए, जो कि नोटिफिकेशन आप कल के डेट में निकाल रहे हैं और इनका वेरिफिकेशन फिर पांच दिन के बाद आप नौ तारीख को ले रहे हैं, तो सात को भी तो वर्किंग डे था, आप क्यों नहीं, ठीक है। तो ये सब तमाम कारण बनते हैं यहाँ पे, जिससे साबित होता है कि जानबूझ के बीटीएससी के द्वारा इस भर्ती को लटकाया जा रहा है और लंबा खींचने की साजिश है साथियों, ठीक है ना। तो इस तरह की प्लानिंग चल रही है। तो इसका आखिर ये जो सवाल मन में आ रहे हैं, जो एक साल से अधिक से बीटीएससी से जुड़े हुए कैंडिडेट है, ठीक है, जो मानसिक प्रताड़ना झेल रहे हैं, इसका जवाब कौन देगा, ठीक है, इसके जिम्मेदार कौन है। मेधावी छात्रों को जानबूझ के परेशान करने की बात ही समझा जाएगा। जो मेधावी छात्र हैं, एक से अधिक जगहों पर जो रिजल्ट दे सकते हैं, इस बीटीएससी एग्जाम को लेकर परेशान है, ठीक है, इन मेधावी छात्रों के साथ जो जानबूझ के खिलवाड़ हो रहा है, इसके जिम्मेवार कौन है। वैसे बहुत से साथी है जो आईटीआई केस में जब फाइनल अनुशंसा दे दी गई थी और श्रम संसाधन विभाग की ओर से डीवी की जो लिस्ट आई थी, उसको देख करके बहुत ऐसे साथी हैं जो चेन्नई, मुंबई, कोल, मुंबई, कोलकाता जैसे बड़े शहरों में जॉब कर रहे थे, वो अपने जॉब को रिजाइन दे करके यहाँ पे ज्वाइनिंग करने आए थे, लेकिन यहाँ पे फिर अपरिहार्य कारणों से वेरिफिकेशन को कैंसिल कर दिया जाता है और आज एक महीना से भी ऊपर आ गया, अभी तक किसी तरह का ज्वाइनिंग से संबंधित या फिर अनुशंसा तक आईटीआई का नहीं भेजा गया, अभी तक इन प्रोसेस ही है जाति प्रमाण पत्र का डीएम लेवल से। तो इन चीजों का कौन जिम्मेवारी लेगा, ठीक है। ये जो साथी बेरोजगार हो गए, जो ऑलरेडी अच्छे खासे नौकरी कर रहे थे, इनका जिम्मेवारी कौन लेता है, इसके जिम्मेवार कौन है, ठीक है। चूंकि छठ के बाद बहुत सारे केस पर सुनवाई होगी, आगे चल के इस भर, यह भर्ती प्रक्रिया और जटिल होने वाली है, इसका जिम्मेवारी कौन लेता है, ठीक है। सारे कैंडिडेट एक वर्ष से अधिक से मानसिक प्रता-, प्रताड़ना झेल रहे हैं, इसके जिम्मेवारी कौन है। आईटीआई के जो कि 2 सितंबर से ऑलरेडी नया बैच शुरू हो चुका है, हजारों विद्यार्थियों का प्रशिक्षण बाधित चल रहा है, इसके जिम्मेवार कौन है। साथियों बिल्कुल पानी सर से ऊपर हो चुका है, अब कोई भी रास्ता नहीं है, एकमात्र रास्ता है आंदोलन, आंदोलन और आंदोलन, ठीक है। और वो भी अपने संवैधानिक अधिकार को प्राप्त करने के लिए हम लोग आंदोलन की नींव रखे हैं और आप तमाम साथियों को 7 अक्टूबर को बुलाया जा रहा है। साथियों यहाँ पे एकमात्र रास्ता बन जाता है शांतिपूर्वक आंदोलन और धरना प्रदर्शन में भाग लेना और बीटीएससी को नींद से जगाना। बीटीएससी जो सो चुकी है, जो कछुए की चाल से चल रही है, इनको खरगोश की चाल कैसे वो चल पाएंगे, इस चीज के लिए उन्हें नींद से जगाने की कोशिश करना। तो साथियों एकमात्र यहाँ पे आपका एकमात्र रास्ता बन जाता है, ठीक है। तो आप बीटीएससी से संबंधित जो भी साथियों हैं जो पिछले एक साल से अधिक से मानसिक प्रताड़ना झेल रहे हैं, साथियों बिल्कुल सर से ऊपर हो चुका है। आप तमाम साथियों से गुजारिश है कि इंटरवेनर टीम के देख रेख में जो आह्वान किया गया है, ठीक है, आपको पटना आने की बातें कही गई है, ठीक है। 7 अक्टूबर को सुबह 10 बजे बीटीएससी कार्यालय जो कि हार्डिंग रोड पटना में है, वहां पे सभी साथियों को एकजुट होना है और एटलीस्ट कम से कम, ठीक है, 500 से अधिक 500 से अधिक छात्रों को वहां उपस्थित होना है। शांतिपूर्ण तरीके से हम लोग धरना प्रदर्शन देंगे और विरोध प्रदर्शन करेंगे, और जिसका एकमात्र कारण बीटीएससी को इस भर्ती में किया जा रहा है, जानबूझ के जो लेट किया जा रहा है, डिरेल किया जा रहा है, इसके विरुद्ध हम लोग धरना प्रदर्शन करेंगे और हमारा कोई भी कारण नहीं है, ठीक है। धरना प्रदर्शन बिल्कुल ही अनुशासन में रह के करना है। बाकी जो है हमारे टीम से जब आप जुड़ेंगे तो बाकी चीज आपको सारा चीज गाइडलाइंस किया गया है। साथियों, आप तमाम साथियों के लिए गूगल फॉर्म भी डाला जा रहा है ग्रुप में, जो भी कैंडिडेट्स आ रहे हैं मेल फीमेल, आप अनिवार्य रूप से गूगल फॉर्म को फिलअप कीजिए, ठीक है। आपका कोई भी डाटा कहीं भी किसी पब्लिक प्लेटफॉर्म पे नहीं डाला जाएगा, आपकी जानकारी गोपनीय रहेगी। ये गूगल फॉर्म से हम लोग आइडिया ले रहे हैं कितने साथी आने की चाह रख रहे हैं, कितने साथी कहाँ से आ रहे हैं, चूंकि प्रत्येक डिवीजन वाइज हमारा एरिया कोऑर्डिनेटर है जो कि आपको आने से पहले संपर्क करेगी और तमाम साथी जो इस धरना प्रदर्शन में आ रहे हैं वो वहां तक सुगमता से पहुंच सके, बिना किसी समस्या के आ सके, इसलिए हमारा कोऑर्डिनेटर आपसे संपर्क करेंगे, आपकी सहयोग करेंगे, ठीक है। तो साथियों, आप सभी को इस चीज को ध्यान रखना है, डेट याद रखना है। मात्र अपने पास एक से दो दिन का समय बचा है, कुछ भी नहीं सोचना है। ये जो नया नोटिफिकेशन दे करके बीटीएससी हम सभी को लॉलीपॉप दिखा रही है, इस लॉलीपॉप को क्या कहा जाए, मेरे पास कहने के लिए शब्द नहीं है साथियों, ये कुछ भी नहीं है, ठीक है। ये बस आपको डिस्ट्रैक्ट करने के लिए, चूंकि बार बार हमारे साथियों के द्वारा, ठीक है, मेल किया जा रहा था इस भर्ती को लेके और बताया जा रहा था कि इस भर्ती के प्रोसेस को जल्द से जल्द आगे बढ़ाइए, ठीक है, नहीं तो हम लोग धरना प्रदर्शन के लिए बाध्य रहे होंगे। तो साथियों, हमारे साथियों के द्वारा जब मेल किया गया था तो यह अधिकारी नींद से जगे हैं और अब, ठीक है, थोड़ा सा एक्टिव हुए हैं और उसी चीज का परिणाम है कि एक छोटा सा नोटिस दे करके हम लोग को चुप कराने का कोशिश कर रहे हैं। लेकिन हम लोग यहाँ पे एक छोटा सा नोटिफिकेशन से अपना जो आगे की प्लानिंग है उसको रोकेंगे नहीं, ठीक है साथियों। हम लोग बिल्कुल कानून के दायरे में रह के अपने संवैधानिक अधिकारों को प्राप्त करने के लिए, चूंकि हमारा संवैधानिक अधिकार है, हमारी भर्ती प्रक्रिया लेट क्यों हो रही है इस चीज को जानने का हम सभी का संवैधानिक अधिकार है। हम अपने संवैधानिक अधिकार का प्रयोग करना चाहते हैं और जानना चाहते हैं कि एक साल, पिछले एक साल से अधिक समय से यह भर्ती आखिर लेट पर लेट क्यों हो रही है और यह कंप्लीट कब होगी। क्योंकि आपका जो तरीका है बिल्कुल गलत है। और भी चयन आयोग है, उनसे आप सीखिए, उनसे आपको सीखने की जरूरत है। तो साथियों, आप ध्यान रखेंगे और इस धरना प्रदर्शन में सात अक्टूबर को अवश्य पहुंचेंगे। आने से पहले अपने एरिया कोऑर्डिनेटर आपको खुद गूगल फॉर्म आप भरें, आपको खुद कांटेक्ट किया जाएगा और वहां पे आप जल्द से जल्द आएंगे। सभी साथियों को अधिक से अधिक साथियों को मोटिवेट करने आने करें आने के लिए, ठीक है साथियों। तो मिलते हैं साथियों हम सभी अपने निर्धारित समय एवं तिथि के अनुसार धरना प्रदर्शन में, ठीक है साथियों। तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, thank you so much. अपना ख्याल रखें, धरना प्रदर्शन में जरूर आए। Best of luck.